Dear students, welcome again in the lecture series on ice, uh, inorganic polymers. Inorganic polymer की लेक्चर सीरीज में फिर से आपका स्वागत है। और इस लेक्चर सीरीज में जब हमने फॉस्फेजीन्स के बारे में पढ़ लिया है कि वो क्या होते हैं, उनकी क्या प्रिपरेशन मेथड है, कितने तरीके के वो होते हैं, and what are their properties, what are their applications, तो ये हम प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ेंगे अबाउट बॉन्डिंग, कि फॉस्फेजीन में बॉन्डिंग कैसे होती है, तो उसको हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ये आप देखिए फॉस्फीन, फॉस्फेजीन्स में बॉन्डिंग किस तरीके से होगी उसको मैंने आपको ये ऑर्बिटल डायग्राम से समझाने की कोशिश की है, ठीक है। अब ये अगर हम देखें, देखिए ये जो मैंने ऑर्बिटल्स बनाए हैं ये क्या है, फॉस्फोरस। एक्चुअली ये क्या है, फॉस्फोरस, ठीक है। ये है नाइट्रोजन, अगेन ये है फॉस्फोरस, और ये अगेन क्या है, नाइट्रोजन, ठीक है। तो ये फॉस्फोरस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। जब फॉस्फोरस क्या है, फॉस्फोरस एक्साइटेड स्टेट में नहीं है, it is in ground state. So this orbital is three S, this is three P and this is three D. Okay, तो आपने पहले पढ़ लिया है कि जो फॉस्फोरस है वो पांच बॉन्ड बनाएगा, पांच बॉन्ड बनाने वाला है, एक पाई होगा और बाकी सिग्मा होगा। इसका मतलब है कि यहाँ पर there should be five unpaired electron. Bonding के लिए क्या जरूरी है, पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। तो ये जो फॉस्फोरस है ये एक्साइट होगा और एक्साइट होके यहां से एक इलेक्ट्रॉन कहां चला जाएगा, डी ऑर्बिटल में। तो अब पांचों के पांचों इलेक्ट्रॉन्स दे बिकम अनपेयर्ड। अब ये क्या हो गए, अनपेयर्ड हो गए। ये जो है this is the orbitals of nitrogen, ये इसका टू एस ऑर्बिटल है और ये इसके टू पी ऑर्बिटल है। Again this is the another phosphorus because there is bonding between phosphorus, nitrogen, phosphorus and nitrogen. तो मैंने आपको यहां पर दिखाने के लिए चार एटम लिए हैं, एक फॉस्फोरस, फिर अल्टरनेट में नाइट्रोजन, फिर फॉस्फोरस, फिर नाइट्रोजन। तो ये दूसरा फॉस्फोरस एटम है जो कि क्या हो गया, एक्साइट हो गया है। देखिए यहां पर भी पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं और ये डी ऑर्बिटल है, ये पी ऑर्बिटल है और ये एस ऑर्बिटल है। अब ज्यादा इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि फिर हॉच पॉच हो जाएगी, इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया है, इन दोनों में लिख दिया है। इसका मतलब ये थ्री एस ऑर्बिटल है, ये थ्री पी ऑर्बिटल है, ये three D orbital of phosphorus. Nitrogen में डी ऑर्बिटल नहीं होगा तो यहाँ पर two S and two P orbitals हैं। फॉस्फोरस में फिर three S orbital, three P orbital है, three D orbital, then again nitrogen three two S orbital and two P orbital. Now देखिए बॉन्डिंग कैसे होने की संभावना है।
ये आपने देखा कि जब आपने स्ट्रक्चर देखा था, अगर मैं आपको रिकॉल करूं उस स्ट्रक्चर को जो हमने, अगर मैं आपको ट्राईसाइक्लिक का स्ट्रक्चर एक बार फिर दिखाऊं तो आप यहां पर देखिए कि ये एक ट्राइमर है और यहां पर ये देखिए पी, एक डबल बॉन्ड आपको दिख रहा है, फिर एक सिंगल बॉन्ड, एक सिंगल बॉन्ड, कितने सिग्मा बॉन्ड है, वन टू थ्री फोर। तो फॉस्फोरस के चारों ओर आपको दिख रहे हैं चार सिग्मा बॉन्ड और एक क्या है, पाई बॉन्ड है। नाइट्रोजन आपको दिख रहा है, एक ये है, एक बॉन्ड ये है और एक इसके पास क्या होता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जो हम अभी आपको ऑर्बिटल डायग्राम से दिखाएंगे। तो अब आपने देख लिया है कि फॉस्फोरस के साथ भी एक डबल बॉन्ड है और नाइट्रोजन के साथ भी एक डबल बॉन्ड है, ये रिकॉल करवाया आपको मैंने। अब आप देखिए इस डायग्राम को, अब यहां पर देखिए बॉन्डिंग कैसे होगी। देखिए यहां पर ये जो दो, अब ये कैसा हाइब्रिडाइजेशन होगा फॉस्फोरस पे देखिए एस पी थ्री, क्योंकि चार सिग्मा बॉन्ड बनने हैं तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन, ये जो डी में जो इलेक्ट्रॉन है it will remain unhybridised, क्योंकि ये किसमें पार्टिसिपेट करने वाला है, पाई बॉन्डिंग में, तो ये अनहाइब्रिडाइज्ड रह जाएगा, बाहर का ऑर्बिटल है तो अनहाइब्रिडाइज्ड हो सकता है, ठीक है। तो ये अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है इसका। अब एक जो यहां से बॉन्ड बनेगा वो Cl, ये जो आर ग्रुप है, Cl मान लेते हैं, अगर हम इसको मान लें कि ये पॉलीक्लोरो, अ, ड-, अ, क्या है, फॉस्फेजीन, तो ये क्लोरीन एक सिग्मा बॉन्ड बनाएगा इस क्लोरीन के साथ, दूसरा सिग्मा बॉन्ड बनाएगा क्लोरीन के साथ, फॉस्फोरस के साथ दो तो आर ग्रुप जुड़े, तीसरा जो सिग्मा बॉन्ड बनाने वाला है ये नाइट्रोजन के साथ बनाने वाला है, क्योंकि पी और एन के बीच में एक सिग्मा बॉन्ड है। और चौथा जो ये सिग्मा बॉन्ड बनाएगा ये इसके उधर की साइड जो नाइट्रोजन होगा, क्योंकि अल्टरनेट में नाइट्रोजन है, इसके इधर नाइट्रोजन, इसके उधर भी नाइट्रोजन होगा, तो चौथा जो बॉन्ड है वो किसके साथ बनाएगा, दूसरे नाइट्रोजन के साथ बनाएगा। अब ये जो ऑर्बिटल है ये बच गया, ये अनहाइब्रिडाइज्ड है, जहां पर एक इलेक्ट्रॉन बच गया है, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं कि चार ऑर्बिटल तो खाली है वैसे, और एक ऑर्बिटल में क्या है, इलेक्ट्रॉन है डी में। अब नाइट्रोजन को देखें, नाइट्रोजन का जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो अभी ऐसे ही रहने दीजिए, जो इसका एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो किसके साथ बॉन्डिंग बना रहा है, देखिए इस फॉस्फोरस के साथ। दूसरा वाला किसके साथ, दूसरे फॉस्फोरस के साथ बनाएगा क्योंकि दूसरे के साथ अटैच्ड है। और जो ये एक क्या इलेक्ट्रॉन बच गया, अनहाइब्रिडाइज्ड, यानी यहां पर नाइट्रोजन के ऊपर क्या हाइब्रिडाइजेशन है, S P two, S P two, ये दोनों जो है वो किसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सिग्मा बॉन्डिंग में। एक सिग्मा बॉन्ड यहां बन रहा है इस पी के साथ, दूसरा सिग्मा बॉन्ड इस पी के साथ बन रहा है। और ये जो पीजेड में जो इलेक्ट्रॉन है ये अनहाइब्रिडाइज्ड रह गया, ऐसे ही इस पर जो इलेक्ट्रॉन है वो अनहाइब्रिडाइज्ड रह गया।
ठीक है, ऐसे ही अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये, ये दूसरा पी है, ये दूसरा एन है, तो ऐसे ही ये दो तो बॉन्ड बनाएगा क्लोरीन के साथ सिग्मा बॉन्ड, तीसरा सिग्मा बॉन्ड इस नाइट्रोजन के साथ बनाएगा और चौथा सिग्मा बॉन्ड इस नाइट्रोजन के साथ बना चुका है। अब एक अनहाइब्रिडाइज्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ बच गया और एक अनहाइब्रिडाइज्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ बन गया। तो अब हम देखेंगे, अगर हम जिस्ट देखें, देखिए सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन कैसे हो रहा है। सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन कैसे हो रहा है, देखिए नाइट्रोजन का पीएक्स और फास्फोरस का पीएक्स, मान लीजिए ये पीएक्स है तो ये सिग्मा बॉन्ड बना रहे हैं। फिर देखिए फास्फोरस का एस ऑर्बिटल, फास्फोरस का एस ऑर्बिटल मान लीजिए ये सीएल के साथ बॉन्डिंग कर रहा है, एस ऑर्बिटल पी वाई मान लीजिए सीएल के पी वाई के साथ कर रहा है। फिर दूसरा फास्फोरस भी जो है वो सीएल के साथ कर रहा है और चौथा जो बॉन्ड बन रहा है वो कैसे बन रहा है, पी का फास्फोरस का पी वाई मान लीजिए और एन का पी वाई, दूसरे एन का पी वाई, ये दूसरे एन के साथ पी वाई के साथ कर रहा है। तो चार बन गए देखिए सिग्मा बॉन्ड। ये फास्फोरस के चार देखिए, एक फास्फोरस, दो फास्फोरस, तीन फास्फोरस, चार फास्फोरस। फास्फोरस का एस, फास्फोरस का पी एक्स, फास्फोरस का पी वाई एंड फास्फोरस का पी जेड। फास्फोरस का एस, फास्फोरस का P X, P Y and P Z, ये चारों किसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सिग्मा बॉन्डिंग में। अब नाइट्रोजन देखिए, नाइट्रोजन का पी एक्स, नाइट्रोजन का पी एक्स और नाइट्रोजन का पी वाई, ये देखिए नाइट्रोजन का पी वाई, ये दोनों क्या बना रहे हैं, सिग्मा बॉन्ड बना रहे हैं। अब कौन सा इलेक्ट्रॉन बचा, पी जेड में, पी जेड में इलेक्ट्रॉन बचा है और यहाँ एक डी में अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल बचा है, हर एक पी में और हर एक डी में। अब क्या फॉर्मेशन होगा, पाई बॉन्ड का भी फॉर्मेशन होगा। ये पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन देखिए दो तरीके से होगा। एक तो देखिए यहाँ इलेक्ट्रॉन बचा है नाइट्रोजन के पी जेड में और एक इलेक्ट्रॉन बचा है पी के एक ऑर्बिटल में बचा हुआ है, तो ये दोनों क्या करेंगे, साइडवेज ओवरलैपिंग करेंगे और पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। एक और पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है जहाँ पर आप देखेंगे नाइट्रोजन का sp2 hybridised orbital, ये sp2 hybridised orbital जिसमें इलेक्ट्रॉन पेयर है, वो इसके या तो dx square के साथ या dxy के साथ साइडवेज ओवरलैपिंग करके क्या बनाता है, पाई बॉन्ड बनाता है। एक्चुअल में क्या होता है, फास्फोरस चार तो बनाता है सिग्मा बॉन्ड और दो बनाता है पाई। वो एक पाई आपको दिखता नहीं है, बट वो पाई है जहाँ पर इसका ये ऑर्बिटल जिसमें लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है नाइट्रोजन में, वो इसके एम्प्टी ऑर्बिटल से साइडवेज ओवरलैपिंग करके पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है।
तो हर एक पी जो है वो चार तो सिग्मा बॉन्ड बना रहा होगा और दो एक तरीके से आप कह सकते हैं दो क्या बना रहा होगा, पाई बॉन्ड। जो जब स्ट्रक्चर हम ड्रॉ कर रहे हैं तो हमें एक पाई बॉन्ड दिख रहा है, लेकिन उसके अंदर कितने बन रहे हैं, दो। उसके लिए दो थ्योरीज हैं, वो हम देखेंगे किस तरीके के पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। तो अगर आपको इतना क्लियर हो गया कि एक फॉस्फोरस के चार सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं, दो तो नाइट्रोजन के साथ जो उसके साथ अल्टरनेट में है और दो सीएल के साथ या दो आर ग्रुप के साथ, एक जो बचा है वो नाइट्रोजन के बचे हुए ऑर्बिटल के साथ साइड ओवरलैपिंग करके पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। और ये जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है नाइट्रोजन के पास, ये इस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, जो, जो मेटल का डी ऑर्बिटल है, D X Y and D X square Y square, उसको डोनेट करके ये पाई बॉन्ड और बनाता है जो हमें वहां पर दिखता नहीं है बट वो होता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि सिग्मा बॉन्ड में कौन पार्टिसिपेट कर रहे हैं और पाई बॉन्ड में कौन पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यहां पर मैं आपको एक बार और दिखा दूं किस तरीके से बॉन्डिंग पॉसिबल है फॉस्फेजीन्स में। देखिए एक फॉस्फोरस है, फिर नाइट्रोजन है, फिर फॉस्फोरस है, फिर नाइट्रोजन है, फिर फॉस्फोरस, फिर नाइट्रोजन। ये तो आपको पता है अल्टरनेट में अरेंज्ड है। अब देखिए फॉस्फोरस के चार ऑर्बिटल्स, दो Cl के साथ और एक ऑर्बिटल इस N के साथ, एक ऑर्बिटल इस N के साथ, तो चार सिग्मा बॉन्ड, एक सिग्मा बॉन्ड, दो सिग्मा बॉन्ड, तीन सिग्मा बॉन्ड, चार सिग्मा बॉन्ड। एक पी ऑर्बिटल तीन सिग्मा बॉन्ड, चार सिग्मा बॉन्ड बनाएगा। और एक नाइट्रोजन को देखिए, एक सिग्मा बॉन्ड इस पी के साथ बनाएगा और एक सिग्मा बॉन्ड इस पी के साथ बनाएगा, तो कितने सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, दो। और हर एक नाइट्रोजन के पास कितने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, एक एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। ओके, I think यहां से आपको बॉन्डिंग कुछ समझ में आएगी। अब आप ये देख सकते हैं, देखिए जो इसका स्केलेटल सिस्टम है, जहां पर बेस में क्या है, P N P N P N, तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर स्केलेटन में कितने सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं, one two three four five six. तो स्केलेटन जो बन रहा है उसमें छह सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं, जो कि पी और एन के बीच की बॉन्डिंग के थ्रू बनते हैं। अब आपको पिक्चर क्लियर हो गई होगी कि ये एक फॉस्फोरस चार सिग्मा बॉन्ड बना रहा है जबकि एक नाइट्रोजन दो सिग्मा बॉन्ड बना रहा है। अब इसके बाद क्या होता है, जो पाई बॉन्ड फॉर्मेशन होता है वो कैसे होता है उसको हम एक्सप्लेन करेंगे। ये सिग्मा बॉन्ड, तो सिग्मा बॉन्ड अगर हम स्केलेटन में देखें तो we will find six sigma bonds in the skeletal of phosphazene. I think आपको, अ, ये तो पता चल गया कि कैसे फॉस्फेजीन में सिग्मा बॉन्डिंग होती है। अब हम डिस्कस करेंगे about pi bonding in phosphazenes. तो जो पाई बॉन्डिंग होती है फॉस्फेजीन्स में वो D pi P pi bonding होती है। क्यों होती है वो भी आपने देखा, क्योंकि जो, जो मेटल का डी ऑर्बिटल है एक अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल था फॉस्फोरस का डी ऑर्बिटल, और एक था किसका? नाइट्रोजन का अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल। तो जब वो दोनों साइडवेज ओवरलैपिंग करेंगे तो वो क्या बनाएँगे? P pi D pi bonding. देखिए एक बार आपको फिर से मैं दिखा दूँ, ये देखिए ये फॉस्फोरस का डी ऑर्बिटल है और ये नाइट्रोजन का पी ऑर्बिटल है। तो देखिए ये जो साइडवेज ओवरलैपिंग हो रही है वो फॉस्फोरस के डी ऑर्बिटल और नाइट्रोजन के पी ऑर्बिटल के बीच हो रही है, इसलिए D pi P pi bonding है। ऐसे आप देखेंगे यहाँ पर जो नाइट्रोजन का sp2 hybridise orbital है और यहाँ पर जो ऑर्बिटल है फॉस्फोरस का वो क्या है? डी। तो जनरली इस, इस जो बॉन्डिंग है इसको भी हम D pi P pi bonding कहते हैं, क्योंकि इस, इसमें जो करेक्टरिस्टिक है वो sp2 hybridisation है, तो पी करेक्टर होता है। इस, इस तरीके की बॉन्डिंग भी D pi P pi bonding कहलाती है। D pi P pi bonding को समझाने के लिए दो थ्योरीज आई, एक थी क्रैग एंड पैडॉक की थ्योरी एंड दूसरी थ्योरी जो थी वो थी दीवार एंड कोवर्कर्स की। तो अभी पहली जो थ्योरी हम डिस्कस करेंगे Craig and Paddock's theory. Craig and Paddock ने क्या कहा कि ये एक एन एटम है, ये दूसरा एन एटम है। देखिए इसका पी ऑर्बिटल है पी जेड ऑर्बिटल और ये दूसरे नाइट्रोजन का पी जेड ऑर्बिटल है। तो ये क्या करते हैं, ये जो ऑर्बिटल है वो, इसको मैंने देखिए आपको एक्स एनलार्ज करके दिखाया है, ये पी का ऑर्बिटल है। ये पी का कौन सा ऑर्बिटल है? डी एक्स जेड। अभी मैं आपको मॉडल से भी समझाने की कोशिश करूँगी। ये है एक्स कोऑर्डिनेट, ये है वाई कोऑर्डिनेट और ये है जेड कोऑर्डिनेट। तो ये जो ऑर्बिटल है वो है D X Z. D X Z orbital के लोब्स क्या होते हैं? एक्स और जेड के बीच में होते हैं। तो ये डी एक्स जेड ऑर्बिटल जो साइडवेज ओवरलैपिंग करता है इनके साथ, तो इस तरीके की ओवरलैपिंग को कहते हैं heteromorphic N P pi P pi D pi bonding. किसके किसके बीच में हो रही है? एन और पी के बीच में। और ये क्या होता है, ये आप देखेंगे तो ये प्लेन में नहीं है। ये जो प्लेन कौन सा है, जिस प्लेन में फॉस्फोरस और नाइट्रोजन है उस प्लेन में नहीं है। ये ऑर्बिटल क्या है, परपेंडिकुलर टू that plane, उस, उस प्लेन के परपेंडिकुलर है, इसलिए इसको उन्होंने क्या कहा, हेट्रोमॉर्फिक। ये कह सकते हैं हम आउट ऑफ प्लेन। ये ऑर्बिटल भी प्लेन में नहीं है, ये भी क्या है, परपेंडिकुलर है, ये भी परपेंडिकुलर है प्लेन के और ये भी परपेंडिकुलर है। तो इस तरीके की जो P pi D pi bonding है वो क्या है, इस देखिए साइडवेज ओवरलैपिंग हो रही है। ये देखिए ये वाला ऑर्बिटल इसके साथ ओवरलैप कर सकता है और ये वाला ऑर्बिटल इसके साथ ओवरलैप कर सकता है, साइडवेज ओवरलैपिंग हो रही है। तो इसको हमने क्या कहा, पाई बॉन्डिंग का फॉर्मेशन हो रहा है, plus plus overlap minus minus overlap. बस इतना ही बता पाए क्रैक्स एंड पेडॉक कि जो डी एक्स जेड ऑर्बिटल है फॉस्फोरस का, वो नाइट्रोजन के पी ऑर्बिटल के साथ out of plane D pi P pi bonding करता है, क्योंकि ये प्लेन में नहीं है। D X Z orbital is not present in the plane, so this type of bonding is called as heteromorphic P pi D pi bonding.
तो क्रैक्स एंड पैडॉक ने एक तो बताया कि कैसे जो एक्स जेड है, जो आउट ऑफ प्लेन होता है, वो किस तरीके से बॉन्डिंग करता है नाइट्रोजन के पी जेड ऑर्बिटल के साथ। दूसरे तरीके की जो बॉन्डिंग थी, उस दूसरे तरीके की बॉन्डिंग जो क्रैक्स एंड पैडॉक ने बताई वो थी पाई डैश बॉन्डिंग, और इसको हम कह सकते हैं कोऑर्डिनेट पाई प्राइम और पाई डैश बॉन्डिंग। पहले, इससे पहले आपने जो बॉन्डिंग पढ़ी थी वो बॉन्डिंग थी डी एक्स जेड और पी जेड ऑर्बिटल के बीच में, नाइट्रोजन के पी जेड ऑर्बिटल के बीच में और D x Z of phosphorus के बीच में, जो कि आउट ऑफ प्लेन टाइप की आपने बॉन्डिंग देखी, इसलिए इसको क्या कहते थे, हेटेरोमॉर्फिक pi bonding कह रहे थे। यहाँ पर जो पाई प्राइम बॉन्डिंग और जो पाई डैश बॉन्डिंग है ये किसके बीच में होगी, ये होगी in between sp2 hybridized nitrogen atom, जहाँ पर आपने देखा था कि वहाँ दो इलेक्ट्रॉन थे नाइट्रोजन के पास। देखिए कहाँ पर थे, अगेन हम आ रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर थे दो इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के पास, ये sp2 hybridized orbital है और यहाँ डी ऑर्बिटल खाली है। कौन से d orbital, d x y and d x square y square, इनकी बात हम करेंगे, d x y and d x square y square, क्योंकि ओवरलैपिंग के लिए सिमेट्री शुड बी मैच्ड। ये आपने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में पहले पढ़ा है कि जहाँ पर भी ओवरलैपिंग होगी, चाहे वो सिग्मा बॉन्ड हो रहा हो या फिर वो पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा हो, सिमेट्री मैच होनी चाहिए। तो sp2 hybridised orbital है, उसकी सिमेट्री किसके साथ मैच करती है, d x y and d x square y square orbital of this phosphorus. तो जो दूसरा पाई बॉन्ड बनेगा उसमें क्या होगा कि ये अपना lone pair of electron d x y and d x square को देगा और उसके थ्रू ये क्या बनाएगा, साइडवेज ओवरलैपिंग करके पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा। तो इस बॉन्डिंग को कहा pi prime d pi p pi bonding, pi prime bonding. अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो ये नाइट्रोजन का sp2 hybridized orbital है। एक्चुअली जो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स होते हैं उनमें पी करेक्टर ज्यादा होता है, इसलिए हमने इसको कुछ इस तरीके से दिखाया है कि पी ऑर्बिटल शेप आपको दिख रहा है, क्योंकि इनमें पी करेक्टर ज्यादा होता है, इसीलिए वो ओवरलैपिंग बेटर करते हैं, तो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल होते हैं। Now you can see that ये जो ऑर्बिटल मैंने आपको दिखाया है ये कौन सा ऑर्बिटल है, ये है this this orbital is d x y orbital. Okay, so d x y orbital is in between x and y axis, तो एक्स और वाई एक्सिस के बीच में होता है, और ये जो ऑर्बिटल ये प्लेन में होता है, ये इस ये प्लेन है, और ये जो sp2 hybridise orbital है ये भी प्लेन में है, क्योंकि sp2 hybridisation की वजह से ही ये प्लेनर स्ट्रक्चर है। तो ये भी प्लेन में है और ये जो ऑर्बिटल है ये भी प्लेन में है, तो इनके बीच में क्या होगी, साइडवेज ओवरलैपिंग होगी। ये डी एक्स वाई ऑफ फॉस्फोरस है और ये P sp2 hybridized orbital of nitrogen है जिसमें एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। इस तरीके से ये जो, जो बॉन्डिंग है ये प्लेन में हो रही है।
ऐसे ही जो दूसरा ऑर्बिटल है वो D X square Y square है। देखिए ये यहाँ पर D X square Y square में आप देख सकते हैं एक जो लोब है, दो लोब तो एक्स डायरेक्शन में होंगे और दो लोब वाई डायरेक्शन में होंगे। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये जो ऑर्बिटल है ये भी प्लेन में है और ये जो sp2 hybridise orbitals हैं they are also in plane. तो इसलिए ये दूसरे टाइप की बॉन्डिंग उन्होंने बताई जो कि इन प्लेन हो रही है। ये बॉन्डिंग आप देख सकते हैं, ये वाला भी प्लेन है डी ऑर्बिटल, ये दोनों भी प्लेनर, अ, sp2 hybridise orbital है, ये दोनों sp2 planar hybridise orbital है, ये भी क्या है, प्लेनर ऑर्बिटल है। तो इसलिए उन्होंने इसको दूसरा नाम दे दिया और इसको उन्होंने कहा कि ये जो बॉन्डिंग है ये क्या कहलाएगी, पाई प्राइम और पाई डैश, अ, बॉन्डिंग। ये कोऑर्डिनेट टाइप की बॉन्डिंग होगी जो कि इन द प्लेन होती है। sp2 hybridized orbital of nitrogen and dx square and y square and dxy orbital of phosphorus, they, they overlap sideways. और sideways overlapping करके क्या बनाएंगे, pi bonding करेंगे। Now I will show you with the help of, uh, a model. एक मॉडल की हेल्प से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगी कि ये प्लेन में कैसे है। तो क्योंकि ये प्लेन में है इसलिए इनका दूसरा नाम है, इनका पाई डैश बॉन्डिंग है, और जो आउट ऑफ प्लेन थे उसका नाम था हेट्रोमॉर्फिक, अ, pi bonding. तो ये दो ना अलग-अलग नाम दिए उन्होंने। जो आउट ऑफ प्लेन था उसको उन्होंने क्या नाम दिया, हेट्रोमॉर्फिक, और जो इन प्लेन बॉन्डिंग हो रही थी pi bonding उसको उन्होंने नाम दिया pi prime bonding, coordinate pi bonding हो रही है। ये देखिए, ये एक मैंने मॉडल, मॉडल से आपको समझाने की कोशिश की है। ये देखिए, ये देखिए मैंने आपको एक मॉडल से समझाने की कोशिश की है कि ये जो, ये देखिए, ये जेड एक्सिस दिखाई आपको, यहाँ पर मैंने जेड लिखा है, देखिए ऊपर जो है वो जेड एक्सिस है, ये है एक्स एक्सिस और ये जो है ये वाई एक्सिस है। ओके, अब ये जो मैंने आपको ऑर्बिटल दिखाए, देखिए यहाँ पर नाइट्रोजन है, ये नाइट्रोजन है, ये फॉस्फोरस है, ये नाइट्रोजन है, फॉस्फोरस, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, ये एक फॉस्फेजीन है। ओके, ये नाइट्रोजन के sp2 hybridised orbital है। ये देखिए sp2 hybridised orbital ये इस तरीके से प्लेन में है, देखिए ये दिख नहीं रहे लेकिन ये प्लेन में है, ऐसे प्लेन में रखे हुए, ये हेक्सागोनल प्लेन है, उसके प्लेन में ये ऑर्बिटल रखे हुए हैं। अब यहां पर ये फॉस्फोरस है, इस फॉस्फोरस के दो ऑर्बिटल मैंने आपसे कहे, जैसे यहां पर जो दिखाया है वो है dxy, तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि dxy orbital में कैसे ओवरलैपिंग होगी। ये देखिए, ये जो ऑर्बिटल मैंने यहां पर रखा ये dxy orbital है, देखिए ये एक्स एक्सिस है और ये जो ऑर्बिटल है ये एक्स और वाई के बीच में इसके लोब्स होंगे। ओके, इस तरीके से ये होगा, इस तरीके से ये दिखेगा लोब। ये देखिए आप प्लेन में है, ये भी प्लेन में है, ये एक्स, ये लोब देखिए एक्स और वाई के बीच में, ये लोब एक्स और वाई के बीच में। ये, ये जो ऑर्बिटल है आपको अगर याद होगा तो जो डी एक्स वाई ऑर्बिटल होता है उसके लोब एक्स और वाई के बीच में होता है, ये बीच में। और ये आप देख सकते हैं सभी एक प्लेन में है, तो यहाँ पर देखिए रेड और रेड, प्लस और प्लस, प्लस प्लस, आप देख सकते हैं ये प्लस प्लस आपस में ओवरलैप आसानी से कर सकते हैं। और ये कैसी ओवरलैपिंग है, ये लेटरल ओवरलैपिंग है। ये देखिए ये ओवरलैपिंग और ये ओवरलैपिंग, ये हेड ऑन ओवरलैपिंग नहीं है। तो ये क्या है, ये एक तरीके से ये बना रहा है पाई बॉन्ड। देखिए बिल्कुल ये जो आपको चित्र दिखाया है, ये देखिए इसका प्लस पार्ट, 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 ये देखिए एक साइड है तीनों। तो ये ओवरलैपिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के अकॉर्डिंग इट इज पॉसिबल, ये पॉसिबल है क्योंकि यहाँ पे प्लस प्लस ओवरलैप हो रहा है और ये हेड ऑन नहीं है, this is sideways overlapping. और ये सारे ऑर्बिटल क्या है, प्लेन में है, तो अलग तरीके की ये प्लेनर है, इसलिए ये पाई प्राइम बॉन्डिंग है। अब मैं आपको दूसरा दिखाती हूँ जहाँ पर हम कह रहे हैं कि ये जो प्लेनर है वो D X square Y square के साथ भी ओवरलैपिंग कर सकता है। अब ये आप देखिए, ये अगेन आप देख सकते हैं कि ये जो लोब्स हैं sp2 hybridise orbital जिनके पास एक एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये प्लेन में है। और ये देखिए इसका जो ये वाला लोब है ये एक्स डायरेक्शन में है, माइनस माइनस वाले लोब, और जो रेड वाले लोब है ये वाई डायरेक्शन में। तो इसका मतलब ये ऑर्बिटल क्या है, D X square Y square. D X square Y square में क्या होता है, जो लोब्स हैं they are in X direction and Y direction along the direction. तो ये आप अगेन देख सकते हैं कि ये इसका जो रेड लोब है वो एक साइड है, तो they can easily overlap, sideways overlapping and वो क्या बना सकते हैं, पाई बॉन्ड बना सकते हैं। ये आप देख सकते हैं ये क्या है, uh, ये पाई बॉन्ड बन रहा है लेकिन प्लेन में बन रहा है। अब देखिए जो दूसरा ऑर्बिटल मैंने आपको दिखाया था वो ऐसा था, ऐसा, ये देखिए एक्स और वाई के बीच में, ये एक्स और वाई के बीच में जब लोब होगा तो डी एक्स वाई ऑर्बिटल होगा, और जब ये लोब ऐसे होगा एक्स डायरेक्शन में तो फिर ये एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर होगा। तो ये आप देख सकते हैं, I think आपको कंपैरिजन पता लग रहा होगा कि ये ऑर्बिटल, ये ऑर्बिटल और ये ऑर्बिटल एक प्लेन में है। तो इस, ये जो प्लेनर, अब ये क्या इन प्लेन, इस बॉन्डिंग को हम क्या कहेंगे, इन प्लेन बॉन्डिंग। ये d orbital and these sp2 hybridized orbital of nitrogen atom, they are in the same plane. ये प्लेन है, ये प्लेन है, एक प्लेन में, उस प्लेन में ये तीनों ऑर्बिटल है, इसलिए ये अलग तरीके की बॉन्डिंग है। और जो दूसरे तरीके की बॉन्डिंग है मैं आपको नेक्स्ट अभी दिखाऊँगी, जब हम दिवार्स मॉडल पढ़ेंगे वहाँ पर आप देखेंगे वो जो, जो बॉन्डिंग होगी वो आउट ऑफ प्लेन होगी, तो उसको दूसरा नाम हमने दिया। तो अगर हम क्रैक्स एंड पैडॉक्स थ्योरी का जिस्ट देखें तो हम ये देखेंगे कि दो तरीके की बॉन्डिंग होती है according to Craig's and Paddock's. दो तरीके की बॉन्डिंग होती है, एक होती है आउट ऑफ प्लेन जिसको कहते हैं heteromorphic d pi p pi bonding, और ये किसके बीच में होती है, ये होती है d x Z of phosphorus and p Z of nitrogen. एक इलेक्ट्रॉन पी जेड के पास है जो अनहाइब्रिडाइज्ड होता है, और दूसरा इलेक्ट्रॉन है डी एक्स जेड के पास जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो कि अनहाइब्रिडाइज ऑर्बिटल में है, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड हैं और ये दोनों ऑर्बिटल साइडवेज ओवरलैपिंग करके आउट ऑफ प्लेन बॉन्डिंग बनाते हैं। इसको हम कहते हैं heteromorphic d pi p pi bonding. दूसरी तरीके की जो बॉन्डिंग होगी वो होगी इन प्लेन। इन प्लेन मैंने आपको मॉडल से दिखाया, जहां पर इसको हम कहते हैं कोऑर्डिनेट पाई प्राइम बॉन्डिंग, क्योंकि यहां पर जो d x y and d x square y square ये तो एम्प्टी है, और जो sp2 orbital है, sp2 hybridise orbital of nitrogen, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, तो ये अपने दो इलेक्ट्रॉन यहां दे सकता है। कोऑर्डिनेट टाइप की बॉन्डिंग है, but it is a kind of pi bonding. तो यहां पर अभी साइडवेज ओवरलैप होता है। तो ये जिस्ट है क्रैक्स एंड पैडॉक के अकॉर्डिंग दो तरीके की बॉन्डिंग पॉसिबल है, out of plane and in plane. Now we will discuss Dewar and co workers model. अब हम देखेंगे कि दीवार एंड को वर्कर्स ने किस तरीके की बॉन्डिंग दिखाई फॉस्फेजीन्स में, और इन्होंने भी pi bonding के बारे में ही बताया कि किस तरीके से बॉन्डिंग होती होगी। तो अब हम इसको डिस्कस करते हैं कि दीवार एंड को वर्कर ने क्या बताया। दीवार एंड को वर्कर ने देखिए, उसके अलावा जो किसने बताया था, क्रैक्स एंड पैडॉक ने जो बताया था कि डी एक्स जेड एक फॉस्फोरस का नाइट्रोजन के पीजेड के साथ ओवरलैप करता है साइडवेज, और दूसरा उन्होंने बताया था कि d x square y square and d x y plane में बॉन्डिंग करते हैं sp2 hybridise nitrogen के साथ। उसके अलावा उन्होंने बताया कि एक ऑर्बिटल और है जो क्या कर सकता है, जो कि क्या बॉन्डिंग कर सकता है, pi bonding कर सकता है। वो ऑर्बिटल कौन सा है, डी वाई जेड। तो उन्होंने डी वाई जेड के बारे में भी बताया कि डी वाई जेड ऐसा ऑर्बिटल है फॉस्फोरस का जो कि फर्दर साइडवेज ओवरलैपिंग कर सकता है और करता है। कैसे करता है देखिए, ये जो ऑर्बिटल है ये डी वाई जेड है, वाई और जेड के बीच में जिसके लोब होंगे वो डी वाई जेड होगा, और ये जो लोब होगा ये भी क्या होगा, परपेंडिकुलर टू this plane. तो ये जो पी ऑर्बिटल है ये भी परपेंडिकुलर डी जेड डायरेक्शन में है तो परपेंडिकुलर है, ये जो ऑर्बिटल है ये भी परपेंडिकुलर है। तो ये जो अगेन जो ये जो बॉन्डिंग है ये भी क्या हो रही है, आउट ऑफ प्लेन। तो उन्होंने सपोर्ट किया क्रैक्स एंड को जो पैडॉक की जो थ्योरी थी उसको सपोर्ट किया, और साथ में उन्होंने एक और बताया कि डी वाई जेड भी ऐसे होते हैं जो कि साइडवेज ओवरलैपिंग करते हैं with nitrogen P Z orbitals. तो यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर जो बॉन्डिंग होती है उसको भी मैं आपको दिखाऊंगी कि वो किस तरीके से प्लस प्लस ओवरलैपिंग करते हैं, किस तरीके से ओवरलैपिंग करते हैं आउट ऑफ प्लेन, जो यहां पर नहीं दिख रहा है बट वो हम एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरीके से। देखिए उन्होंने ये बताया कि यहां पर जो ओवरलैपिंग होती है वो ये प्लस प्लस होती है ओवरलैपिंग, यहां से भी प्लस प्लस होती है, यहां से भी प्लस प्लस होती है। जबकि जब ये क्या है, this is D X Z orbital, जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। अब जो हमें दीवार ने बताया वो ये बताया कि जो ओवरलैपिंग होती है डी एक्स जेड की, वो इस वाले नाइट्रोजन के साथ तो देखिए आराम से हो रही है, plus plus overlapping, minus minus overlapping, but इस नाइट्रोजन के साथ ये ओवरलैपिंग नहीं हो पाएगी क्योंकि ये प्लस है और ये माइनस है, ये माइनस है और ये प्लस है। तो इस तरीके से आप ये देखेंगे कि यहां से तो ओवरलैपिंग पॉसिबल नहीं है, बट एक साइड से ओवरलैपिंग डी एक्स जेड से पॉसिबल है। ये दीवार ने बताया, जो कि क्रैक्स एंड पेडॉक नहीं बता पाए थे, उन्हों-, इन्होंने बताया कि ये वाली ओवरलैपिंग होगी, ये वाली नहीं होगी। जबकि जब डी वाई जेड के साथ ओवरलैपिंग होगी तो वो दोनों साइड से पॉसिबल होगी, वो इस नाइट्रोजन के साथ भी पॉसिबल है, यहां से भी पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैप होता है और यहां से भी पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैप होता है, जो आसानी से होता है, वो जो कि मैं आपको अभी, अ, उससे बताऊंगी, मॉडल से बताऊंगी। तो आप ये समझिए कि दीवार ने एक एक्स्ट्रा, अ, इनपुट और दिया, that is about, uh, Y Z orbital, Y Z orbital के बारे में। तो जब वाई जेड ऑर्बिटल ओवरलैपिंग करता है, क्योंकि वो दोनों नाइट्रोजन के साथ ओवरलैपिंग करता है पॉजिटिव पॉजिटिव, तो उसका जो नाम दिया उन्होंने वो दिया होमोमॉर्फिक pi bonding. अब उन्होंने दो नाम नए दिए, नए तो नहीं दिए, हेट्रोमॉर्फिक तो पहले से ही पता था, ये तो क्रैक्स ने दिया था डी एक्स जेड के लिए हेट्रोमॉर्फिक उन्होंने दिया था, आउट ऑफ प्लेन के लिए दिया था। और यहां पर जो टर्म दिया, अ, जो, अ, दीवार एंड को वर्कर ने, वो कहा होमोमॉर्फिक pi bonding. होमोमॉर्फिक इसलिए क्योंकि ये जो पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैपिंग होती है वो दोनों नाइट्रोजन से होती है डी वाई जेड ऑर्बिटल की, इसलिए ये होमोमॉर्फिक है और ये हेट्रोमॉर्फिक है। देखिए मैं आपको फिर से मॉडल दिखा रही हूं, यहां पर आप देख सकते हैं, ये देखिए ये जो, ये जो एन है उसका पीजेड ऑर्बिटल है, देखिए आउट ऑफ प्लेन है ना, इसके परपेंडिकुलर है, ये प्लेन है और उसके परपेंडिकुलर ये ऑर्बिटल है, ये दूसरे नाइट्रोजन का पी ऑर्बिटल है। देखिए ये ऐसे आप देखेंगे तो ये आप देख सकते हैं, देखिए नीचे भी इसका लोब ऊपर भी है, तो ये प्लेन के परपेंडिकुलर लोब्स हैं, ये पी जेड डायरेक्शन में, ये देखिए जेड डायरेक्शन में, और इस जेड डायरेक्शन में ये दो ऑर्बिटल हैं, पी ऑर्बिटल ऑफ नाइट्रोजन, ये आपको यहां दिख रहे हैं। अब ये देखिए जो ऑर्बिटल आया, ये ऑर्बिटल, ये देखिए ये ऑर्बिटल अगर आप देखेंगे ये है D x Z orbital, okay. तो आप देख सकते हैं अगर मैं इसको ऐसे तिरछा करूं, ये देखिए ये भी आउट ऑफ प्लेन है, ये भी प्लेन के परपेंडिकुलर ऑर्बिटल है, जो नाइट्रोजन के पी जेड है वो भी परपेंडिकुलर है। अब आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड का जो लोब है रेड है और नाइट्रोजन का लोब भी रेड है, ओके। अभी आपको मैं फिर से दिखाती हूं, पहले तो आप ये देख लीजिए कि ये देखिए ये ऑर्बिटल ऐसे खड़ा है, तो ये ऑर्बिटल परपेंडिकुलर है, ये देखिए इस प्लेन के, और जो पी जेड ऑर्बिटल है वो भी परपेंडिकुलर है प्लेन के।
अब आप देखिए जो डी ऑर्बिटल है उसका रेड लोब प्लस लोब और इसका प्लस लोब, ये एक साइड है, और इसका नेगेटिव लोब और इसका नेगेटिव लोब ये भी नीचे की ओर है ऐसे। तो ये देखिए प्लस प्लस ओवरलैप हो रहा है, नेगेटिव नेगेटिव ओवरलैप होगा जो कि इसके नीचे होगा, ये हमको दिख नहीं रहा है, लेकिन ये वाला लोब कहाँ होगा, नीचे। तो ये प्लस प्लस ओवरलैप माइनस, लेकिन यहाँ जो लोब है वो रेड है और यहाँ जो लोब है वो माइनस है, देखिए। और इसका जो नेगेटिव लोब है इस पी जेड का वो नीचे है और इसका रेड लोब नीचे है, तो रेड और नेगेटिव, और यहाँ देखिए रेड और नेगेटिव, तो ये दोनों ओवरलैप करेंगे नहीं करेंगे। तो इस केस में जहाँ पर एक्स जेड ऑर्बिटल होगा वहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो पी जेड ऑर्बिटल है इस नाइट्रोजन का, ये इस लोब के साथ पॉजिटिव ओवरलैप करेगा और ये नेगेटिव वाला लोब नीचे नीचे ओवरलैप करेगा। लेकिन ये जो लोब है देखिए ये, ये पॉजिटिव है रेड, लेकिन इसका ऊपर वाला लोब क्या है, नेगेटिव, इसका नीचे वाला लोब पॉजिटिव है और इसका नीचे वाला लोब क्या होगा, माइनस। तो ये दोनों एक दूसरे के साथ ओवरलैप नहीं करेंगे, जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, negative positive, positive negative, negative negative, positive positive. तो ये पॉजिटिव पॉजिटिव, नेगेटिव नेगेटिव, तो ये ओवरलैपिंग होगी, ये वाली ओवरलैपिंग नहीं। तो इस साइड पाई बॉन्ड नहीं बनेगा, जबकि इस साइड के नाइट्रोजन के साथ डी एक्स जेड जो है वो बनाने वाला है बॉन्ड। लेकिन ये जो बॉन्डिंग है कैसी है, आउट ऑफ प्लेन, ये प्लेन के बाहर है, प्लेन ये है, तो ये orbitals D X Z P Z orbitals they are perpendicular to the plane of this phosphazene ring. देखिए नेक्स्ट जो परपेंडिकुलर है वो ऐसे है, ये P Z plane, P Z plane of nitrogen, they are perpendicular to this horizontal plane, ये इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, ओके, तो आउट ऑफ प्लेन है। अब ये ऑर्बिटल इस तरीके से है कि देखिए इसका रेड लोब इसके रेड लोब की ओर है और ये वाला रेड लोब इसके रेड लोब की ओर है, और इसका जो नेगेटिव पार्ट है देखिए ये इसका नेगेटिव पार्ट ये आपको दिख रहा होगा, इसका नेगेटिव पार्ट, इसका नेगेटिव पार्ट और इसका नेगेटिव पार्ट, ये देखिए सब एक डायरेक्शन में है। तो इसका मतलब है कि पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैपिंग आसानी से होगी। इसको आप ऐसे देखिए, ये देखिए, अब देखिए इसका पॉजिटिव इसका पॉजिटिव ओवरलैपिंग हो जाएगी, देखिए इसका पॉजिटिव इसका पॉजिटिव ओवरलैपिंग हो जाएगी, और इन तीनों के नेगेटिव का है नीचे, तो इसका मतलब है ये साइडवेज ओवरलैपिंग दोनों साइड के नाइट्रोजन करेंगे। तो जब ये ओवरलैपिंग दोनों साइड के नाइट्रोजन करेंगे तो फिर ये क्या कहलाएगी, होमोमॉर्फिक pi bonding. ओके, ये वाला नाइट्रोजन भी इसके साथ ओवरलैप कर पा रहा है और जो दूसरा नाइट्रोजन है वो भी ओवरलैप कर पा रहा है, ये आप देख सकते हैं। इसलिए इस बॉन्डिंग को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं होमोमॉर्फिक, अ, pi bonding. फिर आप देख सकते हैं ये होमोमॉर्फिक pi bonding है क्योंकि दोनों साइड के नाइट्रोजन के लोब भी रेड हैं और जो डी ऑर्बिटल है उसके भी दोनों लोब रेड हैं, इधर इससे ओवरलैपिंग होगी और ये इससे साइड वाइज ओवरलैपिंग करेगा। तो ये दोनों नाइट्रोजन जब ओवरलैपिंग करेंगे तो फिर इसका मतलब ये होमोमॉर्फिक pi bonding है। मेरे ख्याल में आपको समझ में आया होगा कि होमोमॉर्फिक मीन्स दोनों के दोनों कैसे हैं, दोनों साइड से नाइट्रोजन क्या करेगी, ओवरलैप करेगी, ये डीवार ने बताया। और अगर ऑर्बिटल इस तरीके से होगा, देखिए अगर ऐसे होगा तो देखिए एक नाइट्रोजन का पॉजिटिव लोब जो राइट हैंड साइड पर है, ये आप देख सकते हैं, ये दोनों एक साइड है, लेकिन दूसरे का क्या है, देखिए नेगेटिव लोब पर है। तो इसलिए जो है ये जो बॉन्डिंग होगी, ये मैं आपको हाथ से पकड़ के देखिए, ऐसे देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये उसके उधर की साइड तो माइनस लोब है, माइनस और प्लस, और इधर की साइड क्या है देखो प्लस प्लस। तो जो लेफ्ट वाला जो नाइट्रोजन है वो बॉन्डिंग नहीं कर पाएगा, जबकि राइट वाला लोब बॉन्डिंग कर पाएगा। तो इसलिए जो है ये जो बॉन्डिंग है ये क्या कहलाएगी, हेट्रोमॉर्फिक बॉन्डिंग कहलाएगी। रेड रेड और ये, ये माइनस है, इसका रेड नीचे है, तो इसका माइनस इसका प्लस, तो ये ओवरलैपिंग नहीं हो पाएगी, जबकि ये वाली ओवरलैपिंग हो जाएगी, इसलिए ये हेट्रोमॉर्फिक है। ओके, तो हेट्रोमॉर्फिक मीन्स एक नंबर वन तो हम कहेंगे कि जो भी ये हो रहा है, जो को वर्क, जो दीवार एंड को वर्कर ने बताया, वो जो भी बॉन्डिंग है वो कैसी हो रही है, आउट ऑफ प्लेन हो रही है। इसमें एक को उन्होंने कहा होमोमॉर्फिक, जहां दोनों साइड के नाइट्रोजन बॉन्डिंग कर पा रहे हैं, और एक को कहा हेट्रोमॉर्फिक, जहां दोनों साइड के नाइट्रोजन बॉन्डिंग नहीं कर पा रहे, एक प्लस प्लस ओवरलैप है और एक प्लस माइनस ओवरलैप है, जो इस तरीके से है। यह है डी एक्स जेड की ओवरलैपिंग। तो यहां पर आप देख सकते हैं, अगर हम, अ, अ, कंक्लूड करें, अ, अ, दिस, अ, दीवार एंड को वर्कर की बॉन्डिंग को, तो हम ये देखेंगे कि दो तरीके की pi bonding होती है in addition to pi prime bonding. ये तो, अ, किसने बताई थी, ये जो बॉन्डिंग बताई थी, अ, ये, अ, बॉन्डिंग जो बताई थी वो बताई थी पेडॉक्स ने, अ, क्रैक्स एंड पेडॉक ने। अब यहाँ पर जो को वर्कर, जो डिवार एंड को वर्कर ने जो अदर इसके अलावा जो थ्योरी बताई थी वो ये बताई थी कि जो डी एक्स जेड है फॉस्फोरस का एंड नाइट्रोजन का जो S P two hybridise orbital है, इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है और इसके पास ये खाली होता है। तो ये दोनों कोऑर्डिनेट ओवरलैपिंग करके हेट्रोमॉर्फिक टाइप की बॉन्डिंग करते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक साइड से नाइट्रोजन पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैपिंग करता है और दूसरी साइड से पॉजिटिव, अ, नेगेटिव ओवरलैपिंग होती है, तो इसलिए इसको हेट्रोमॉर्फिक कहा। ये दोनों ही आउट ऑफ प्लेन है। और दूसरे तरीके की जो बॉन्डिंग होती है वो होती है D Y Z and S P two hybridise, uh, this, uh, nitrogen के साथ, और ये जो बॉन्डिंग है ये होमोमॉर्फिक कहलाती है, क्योंकि दोनों ही साइड से नाइट्रोजन क्या करता है, प्लस प्लस ओवरलैपिंग कर पाता है।
दोनों नाइट्रोजन आपने देखा। फिर आप देखेंगे जो जो दो जो ऑर्बिटल्स हैं D X Z and D Y Z, इन दोनों का इक्वल कंट्रीब्यूशन होता है। जो हेट्रोमॉर्फिक और जो होमोमॉर्फिक टाइप की पाई बॉन्डिंग है, इसका इक्वल कंट्रीब्यूशन है। And D X Z and D Y Z actually क्या होते हैं, they hybridize to form two new orbitals. ये दोनों क्या करते हैं, हाइब्रिडाइज करते हैं और हाइब्रिडाइज होने के बाद नए ऑर्बिटल बनाते हैं। जो orbital they are directed towards nitrogen atom. ये जो हाइब्रिड, जो नए ऑर्बिटल्स बनते हैं ये नाइट्रोजन एटम की ओर डायरेक्टेड होते हैं। तो ये नाइट्रोजन की ओर जो डायरेक्टेड होते हैं, इसकी वजह से क्या होता है कि एक लोकलाइज्ड थ्री सेंटर बॉन्ड दिखाई देता है, दिखाई नहीं देता, इसमें होता है अराउंड ईच नाइट्रोजन एटम। हर एक नाइट्रोजन एटम के चारों ओर क्या होता है, उसके बाहर से क्या होगा, एक लोकलाइज्ड थ्री सेंटर बॉन्ड होगा जिसे आइलैंड ऑफ पाई करेक्टर कहते हैं। This is the island of pi character. तीन आपको इस तरीके, तीनों नाइट्रोजन के अराउंड आपको क्या दिखाई देंगे, इस तरीके के आइलैंड ऑफ पाई करेक्टर दिखाई देंगे, क्योंकि जो डी एक्स जेड है और जो डी वाई जेड है वो दोनों ऑर्बिटल क्या होते हैं, मिक्स होके नए ऑर्बिटल बनाते हैं, जो कि किसकी ओर डायरेक्ट होते हैं, नाइट्रोजन की ओर। तो ये नाइट्रोजन की ओर डायरेक्ट होते हैं तो आइलैंड फॉर्म करते हैं, जिसको हम कहते हैं आइलैंड ऑफ पाई करेक्टर। और ये आइलैंड ऑफ पाई करेक्टर यहां पर इंटरप्रेट हो जाता है, यहां पर इंटरप्ट होता है फॉस्फोरस पर। आपने देखा कैसे इंटरप्ट होता था, वो भी आपने देखा, क्योंकि एक साइड से एक फॉस्फोरस के एक साइड से नाइट्रोजन बॉन्डिंग करता है, एक साइड से नहीं करता है। तो उसकी वजह से यहां पर आप देखेंगे तीन जो है वो फॉस्फोरस पर क्या होगा, इंटरप्शन हो जाएगा। इसको हम कहेंगे नोड, यानी तीन नोड दिखाई देंगी फॉस्फोरस एटम पर। तो इसलिए आप देखेंगे ये जो आइलैंड ऑफ पाई बॉन्ड है, पाई करेक्टर है, इसकी वजह से कंप्लीट डीलोकलाइजेशन इलेक्ट्रॉन्स का नहीं होगा, जैसा पाई बॉन्ड में होता है। जैसा किसमें होता है, पाई बॉन्ड में होता है, वैसा डीलोकलाइजेशन यहाँ पर नहीं दिखाई देगा। ये इसका डिफरेंस है the P pi P pi bonding of benzene and D pi P pi bonding of this phosphazene. तो फॉस्फेजीन और बेंजीन में क्या अंतर है कि यहां पर आइलैंड ऑफ पाई करेक्टर बन गए हैं नाइट्रोजन के चारों ओर, तो इसकी वजह से ये कंप्लीट डीलोकलाइजेशन नहीं है, क्योंकि फॉस्फोरस पर क्या इंटरप्शन है, नोड बन जाती है, इसलिए कंप्लीट डीलोकलाइजेशन इलेक्ट्रॉन्स का नहीं है। इसलिए इसकी वजह से आप देखेंगे ये एक स्टेबल कैरेक्टरिस्टिक शो करता है, ये बॉन्ड आसानी से नहीं टूटते, ये डीलोकलाइज्ड बॉन्ड नहीं है, ये लोकलाइज्ड बॉन्ड है, थ्री सेंटर लोकलाइज्ड बॉन्ड है, इसलिए ये बेंजीन से डिफरेंट है, जबकि इसमें अल्टरनेटिव डबल बॉन्ड मिलते हैं।
Now we will discuss about the structure of phosphazenes. अगर हम इसके ट्राइमर को देखें, ट्राइमर ऑफ फॉस्फेजीन्स अगर हम देखें तो ये देखिए ट्राइमर है। Okay, so, uh, in this case P N bonds present in the skeleton are having equal bond length. जितने पी एन बॉन्ड हैं सबकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी, बराबर होगी, जो कि कितनी होगी, 158 पिकोमीटर। अगर हम बॉन्ड एंगल देखें तो अगर स्केलेटल के बॉन्ड एंगल देखें तो P N P bond angle 121 के आसपास है और एन पी एन जो बॉन्ड एंगल है वो 118 के आसपास है। देखिए नाइट्रोजन sp2 hybridised है, इसलिए ये बॉन्ड एंगल लगभग कितना है, 120 के आसपास। और जो फास्फोरस है वो sp3 hybridised है, तो ये बॉन्ड एंगल जो है वो sp3 hybridised configuration के करीब है। बाहर देखिए 108 के आसपास है, अंदर इसलिए है क्योंकि ये प्लेनर होने की कोशिश कर रहा है, इसलिए ये अंदर के जो बॉन्ड एंगल से लगभग 120 के आसपास है, स्ट्रेन है। तो ये जो बॉन्ड एंगल है ये थोड़ा कम है क्योंकि sp3 hybridised है, यहाँ पर ये sp2 hybridised है, इसलिए बॉन्ड एंगल लगभग 120 के आसपास है। बाहर जो आप देख रहे हैं ये sp3 hybridised को बता रहा है कि one eighty degree, uh, one eight, uh, one zero eight degree का मतलब है कि ये sp3 hybridised है, दिस फास्फोरस एटम। अब स्केलेटल नाइट्रोजन एटम्स को देखें तो ये इन पे क्या है कि एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन ये वीकली बेसिक है क्योंकि वो जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है it is involve in pi bonding, क्योंकि किसमें इन्वॉल्व है, pi bonding में, तो कैसे प्रोटोनेट होगा। तो ये, ये जो प्रो-, जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है नाइट्रोजन का वो, अ, पार्टिसिपेट नहीं कर पाता है प्रोटोनेशन में, तब करता है जबकि जो फास्फोरस से जो ग्रुप जुड़े हुए होंगे वो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होंगे। जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होंगे उस पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ाएँगे, देन इसका प्रोटोनेशन हो सकता है। वैसे in general it is less basic, जो नाइट्रोजन है वो लेस बेसिक है, क्यों? क्योंकि जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है they are involve in pi bonding. Okay, very stable compound, ये एक बहुत स्टेबल कंपाउंड है, इसमें, अ, आइलैंड pi bonding पाई जाती है। और इत-, ये क्या होता है, localised D pi P pi bonding है, डीलोकलाइज्ड pi bonding नहीं है, बल्कि ये localised D pi P pi bonding होती है। अगर हम फॉस्फेजीन के टेट्रामर को देखें तो ये, ए, फॉस्फेजीन का टेट्रामर है, साइक्लिक टेट्रामर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार फॉस्फोरस, चार, अ, phosphorus and nitrogen and double bonds हैं यहाँ पर, और हर एक पी के साथ दो दो सीएल ग्रुप जुड़े हैं। ये एक टेट्रामर है। तो टेट्रामर जो होता है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, puckered ring structure. Puckered ring का मतलब क्या होता है, पकर्ड रिंग का मतलब है कि रिंग जो है वो बैंड करती है, ठीक है, at two opposite ends upwards. अब देखिए या तो ये दोनों के दोनों ऊपर की साइड होंगे, बोट शेप होगी, ये दोनों के दोनों पॉइंट्स ऊपर होंगे, ये दोनों नीचे होंगे, तो ये पकड़ शेप हो गया। या फिर क्या हो सकता है कि इस रिंग में एक साइड तो ऊपर होगी और दूसरी साइड क्या होगी, नीचे होगी, जिससे कि ये चेयर कंफर्मेशन टाइप्स बना दे, जैसे साइक्लोहेक्सेन का होता है। तो इस तरीके के जो स्ट्रक्चर होते हैं उनको पकड़ रिंग स्ट्रक्चर कहते हैं। तो ये ये बोट स्ट्रक्चर भी बना सकता है और ये ये चेयर कंफर्मेशन में भी प्रेजेंट रह सकता है, जो साइक्लिक टेट्रामर है फॉस्फेजीन का। ओवरऑल अगर हम इस लेक्चर को कंक्लूड करें तो इस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा अबाउट Bonding in Phosphazenes और स्ट्रक्चर कैसा होता है फॉस्फेजीन का। तो अगर हम देखें बॉन्डिंग कैसी होती है, देखिए इसमें sigma बॉन्डिंग भी होती है, pi bonding भी होती है। जो sigma बॉन्डिंग होती है वो बॉन्डिंग कैसी होती है, जो स्केलेटल सिस्टम होता है उसका, उसमें पूरी छह sigma बॉन्ड्स आपको दिखाई देंगे। देखिए जैसे यहाँ पर है, यहाँ पर आप देखेंगे छह sigma बॉन्ड स्केलेटल सिस्टम में है और जो फास्फोरस और नाइट्रोजन के कुछ ऑर्बिटल्स हैं, जैसे कि नाइट्रोजन का पीजेड ऑर्बिटल और जो फास्फोरस होगा उसका D X Z and D Y Z orbital मिलके एक दूसरे तरीके की बॉन्डिंग करेंगे और जो जो S P two hybridised of nitrogen atom है वो और D X square Y square and D X Y different type की इसमें क्या करते हैं, बॉन्डिंग करते हैं। फिर हमने इसमें दो डिफरेंट टाइप के मॉडल्स देखे, एक था क्रैक्स एंड पैडॉक्स थ्योरी और दूसरी थी Dewar's and coworkers theory. And according to this Dewar's theory, this Paddock's theory, हमने देखा कि दो तरीके की बॉन्डिंग पॉसिबल है। एक है pi bonding जो कि प्लेन आउट ऑफ प्लेन होगी और एक होगी इन प्लेन। जो आउट ऑफ प्लेन होगी वो डी एक्स जेड की पी जेड के साथ होगी, रिकॉलिंग। Then जो जो इन प्लेन होगी वो sp2 की जो हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल होगा D X Y and D X square Y square के साथ होगा। कैसे होगा वो मैंने आपको बताया है। इसको हम कहते हैं कोऑर्डिनेट पाई प्राइम बॉन्डिंग। फिर दीवार एंड को वर्कर्स ने इस थ्योरी को दिस आगे बढ़ाया और इस थ्योरी में उन्होंने एक चीज और ऐड करी, that is the involvement of D Y Z orbital with the S P two hybridise orbital of nitrogen. तो इसको इन्होंने होमोमॉर्फिक कहा और इसको तो हेट्रोमॉर्फिक पहले भी कह चुके थे, जो क्रैक्स एंड this पैडॉक्स थे उन्होंने इसको हेट्रोमॉर्फिक कहा था और नया जो टर्म दिया वो होमोमॉर्फिक दिया दीवार एंड को वर्कर ने। और उन्होंने बताया कि ये दोनों जो ऑर्बिटल है ये इन प्लेन जो बॉन्डिंग करते हैं और ये डी एक्स जेड और डी वाई जेड जो है ये जब ओवरलैप करते हैं तो नए ऑर्बिटल्स बनाते हैं। इन ऑर्बिटल्स की वजह से क्या होता है कि हर एक नाइट्रोजन के चारों ओर क्या होगा, आइलैंड ऑफ पाई करेक्टर हो जाएगा। इसकी वजह से कंप्लीट डिलोकलाइजेशन नहीं होता है इलेक्ट्रॉन्स का, क्योंकि पी पर क्या आ जाती है, नोड आ जाती है, इंटरप्शन होता है। इसलिए इस बॉन्डिंग को उन्होंने समझाया कि किस तरीके से D pi P pi bonding होती है फॉस्फेजीन्स में। फिर हमने फॉस्फेजीन जो ट्राइमर था उसका स्ट्रक्चर पढ़ा कि कितने बॉन्ड एंगल होते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन जो है वो one this is S P two hybridise, तो ये लगभग वन ट्वेंटी के आसपास एंगल इसका बनता है। फास्फोरस एसपी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होता है तो ये बाहर आपको लग रहा है कि एक सौ आठ डिग्री का एंगल है। Then ये जो डी जो जो होल स्ट्रक्चर है ये बहुत स्टेबल है और ये बेंजीन की तरह दिखता है, लेकिन बेंजीन की तरह इसकी करेक्टरिस्टिक नहीं होती, क्योंकि जो फास्फोरस और नाइट्रोजन है उनका जो करेक्टरिस्टिक है वो अलग है, दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस है, इसलिए ये बेंजीन की तरह एक्ट नहीं करता है और इसकी जो pi bonding है वो लोकलाइज्ड pi bonding है। फिर लास्ट में जो हमने स्ट्रक्चर पढ़ा वो पढ़ा इसके टेट्रामर का, जो कि पकड़ रिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, बोट एंड चेयर कंफर्मेशन में हमको मिलते हैं। तो ये कोशिश की गई कि आपको समझ में आए, मेरे ख्याल में आपको समझ में आया होगा। मॉडल से भी मैंने कोशिश करी कि आपको समझ में आ जाए। तो this is the gist of this topic. In the next lecture of this series I will discuss about the zeolites. Zeolites के बारे में हम पढ़ेंगे कि जियोलाइट्स क्या होते हैं और उनकी इंपॉर्टेंस क्या है। So thank you very much.